हेलो प्रेंट्स आपका अपनी रेखा नारा एंड बुमिन इंड वेवी के चैनल में बहुत बहुत स्वारत है आप सब कैसे हैं उमीद करते हैं बहुत अच्छे होंगे आज हम आपको छोटे बच्चों के लिए जो बच्चे 6 महीने के हो गई हैं तो उनको कौन सा फूट खि दिखा रहे हैं आप उसको बनाइए और बच्चे को की हैल्थ को बिल्कुल ठीक कीजिए क्योंकि बच्चों को फूड की बहुत जरूरत होती है जब उच्छे महीने के हो जाएं उसके बाद आप फूड शुरू कर सकते हैं और यह फूड सूपर पूड है और बहुत है और बहुत लाइट है जो बच्चे को पच्चने में बहुत आसान रहता है और बच्चे को नुकसान भी नहीं देता इनके तीन इंग्रीडियन्स हमें बेवी फूड में चाहिए पहला है दूद दूसरा मेन है सूजी सूजी सिर्फ दो चमच बहुत छोटी कटोरी में लेना है और जितना रेक्वायर हो उतना ही बनाना है और ये थोड़ी सी चीनी ज्यादा चीनी का भी यूज नहीं करना है अब गैस को जलाएंगे बिल्कुल मीटियम गैस पे शुरुआत में और जो ये हमारी सुजी है इसको हम डाल देंगे बस इतनी ही सुजी है ये छोटी कटोरी ये देखिए बिल्कुल छोड़ी सी कटोरी है बेबी फूद के लिए हम सुजी को भूनना शुरू करते है देखिए सुजी भून गई है लगबस अब हम इसमें ये एक कप अपना दूद है पूरा अब इसको डाल देंगे हलका सा एक उबाल आते ही अब हम इसमें ये चीनी है ये चीनी डाल देंगे ये हमारी सुजी की खीर हो गई तयार चीनी मेल्ट होने तक इसको हलका चलाना है कि इतना गड़ा हो जाएगा बस इससे ज्यादा ना हलका गड़ा चाहिए ना पतला चाहिए ना ज्यादा मोटा चाहिए अब हम इसको बाउल में निकार लेंगे जितना रिक्वाइब हो ये आप एक बार बना कर ताजा ताजा ही बनाएए और ताजा ताजा ही इसको ऐसे ठंडा करके और जब ये रूम टेंपरेचर पर आए तो बेबी को खिलाएं धीरे धीरे थोड़ा थोड़ा इस तरीके से बहुत ज्यादा देता है आज हम अरिक ये जो है बेबी पूर तयार है सूजी की खीर इसको कहते हैं बहुत फायदा देती है बहुत ज्यादा बच्चे को डाइजेशन में भी बिल्कुल हलकी है बहुत फायदा देती है आप इस खीर को बनाएं और अगर आप कुछ जानकारी चाहते हैं तो मुझे क करके पूछें और आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद थैंक्यू